कुछ टेलिविजन चैनल्स पर यह खबर दिखाई जा रही थी कि भारते जन्ता पार्टी की माननिया विधायक श्रीमती रश्मी वर्मा जी के इस्तीफे की चर्चा हो रही थी । मैंने उनसे बात किया अधरल बात दिया हुई थी कि उनके परिवार में संपत्य लेकर कुछ बिवाद है और उसी पर उनके आपस के परिवारिक मित्रों में को परिवारिक सदस्यों के द्वारा कुछ आवांचित तिपणी उनके विधायक पर कर दी गए थी और इसी की नाराजगी में उन्होंने इस तरह का एक पत्र लिख दिया था मेरे उनसे बात हो चुकी है जो समस्या वो परिवारिक समस्या इसका राजनेतिक रूप में कोई संबंध नहीं है और बात हो चुकी है वो बेतिया वापस भी आ रही है और इस प्रकरण को बंद संधा जाए इस्तिफा तभी होता है जब वो कोई विधान सभा के अध्यक्ष के सामने देता है उन्होंने नाराजगी के रूप में एक पत्र जरूर लिखा था लेकिन हम लोगों से उनकी बात हो गई है वो पत्र विधान सभा ध्यक्ष को नहीं दे रही है वो वापस अपने घर पे आ रही है और इसका कोई राजनेतिक कारण नहीं है यहाँ पारिवारिक विवाद के कारण उन्होंने इस तरह का कदम उठाया था जो बात अब समाप्त समझी जाए जो भी उनके विवाद हैं वह समाज दूर कर देगा पारिवारिक विवाद था कुछ संपत्ती को लेकर के परिवार में डिस्प्यूट था और इस कारण उन्होंने पुलिस की भूमिका पर भी संदे किया था लेकिन जब कोई विवादास्पद होता है तो उसका सलूशन उच्छा धिकारियों से निकलता है नीचे के इस तर प मन्या अरक्षिय दिक्षत से मिल करके जो भी सही है कदम और जो भी निदान है वह हम लोग निकालेंगा इस पिकर के पास कौपी नहीं गया था और मेरी उन से बात हो गई है वह पटना जा रही थी वह पटना से लोट करके पुणा घर वापस जा रही है और यह विवाद का राजनेथी से कोई लेना देना नहीं है यह शुद्ध पारेवाली विवाद था इस पर मैं टिपणी नहीं कर सकता हूं यह उनके परिवार के आपस के उनके पती के भाईयों के विवाद के कारण इस तरह की कोई आवाचिक टिपणी हुई थी जिसके लिए उन्होंने तैश में आकर के अपना इस्तिफा लिख दिया था नहीं नहीं कोई यह परिवारिक ही आपस में परिवारिक मामला है और परिवार के डिस्प्यूट से हुआ है इसका किसी भी प्रकार राजनेतिक रूप से कोई संबंध नहीं है और इस बात को पूरे तोर पे समाप्त हो चुकी है सर वह एकड़ी कर नहीं है कि वह बिड्रो कर लेंगा हां बिल्कुल वह वापस घर के लिए लॉट मी आई है आधे रास्ते से ही और यह जो फोटो जो जो दिखाई जया था बिल्कुल बात सही थी यह बात मुतले कि मैं वहीं कह रहा हूं आप लोह से कि वह परिवार में कि इस तरह से कुछ तो मिजर पर्टी का इमिज तो कराब हो लेंगा जब तक मैं उनसे मिल करके बात नहीं करता हूं इस पर मैं कोई टिपनी नहीं करूंगा पर कोई न कोई अर्चन पड़ जाती थी इसी वज़ा से मेरा पूरा परिवार बहुत परशान था बाबा जी की दुआउं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहु बने बट को चाहे जहां काम होका सिर्फ यहां ग्रह कलेश कर्श मुक्ति प्रेम विवा जादु टोना पती पत्नी में अन्बन सौतन या दुश्मन से छुटकारा विदेश यात्रा में रुकावट फिल्मों में प्रवेश और कोट का चैरी जैसी समस्याओं का समधान सभी समस्याओं का समाधान गुरू खान जी अभी कॉल करें 9821707996